हेलो एवरिवन इस वीडियो में हम देखेंगे एक्सटाइस टू पर्ट मन का क्वेस्टिन नमबर टू टाइटल है एरेंजड़ फॉलोइंग इन डिसेंडिंग ओडर ओके तो डिसेंडिंग ओडर क्या था पहले वह समझ लेते हैं इसमें दो टाइप्स के होते हैं अगर मैं आपको कोई नमबर दे दू कि 3,4,5 उसको असेंडिंग ओडर में लिखो तो आप लिखो कि सबसे पहले चोटा नमबर यानि 3,4,5 और ओके तो अगर डिसेंडिंग में पूछू तो सबसे पहले कौन सा नमबर आता है डिसेंडिंग में सबसे पहले बड़ा नमबर लिखना लेकिन अगर आपको फ्रेक्शन दिये जाए तो किस तरीक से लिखना है जैसे कि यहाँ पर दिया है 2.9, 2.3 और 8.21 तो इसको अगर लिखना है तो सबसे पहले लिखना आपको होता है बड़ा नमबर कौनसा नमबर सबसे बड़ा है तो यहाँ पताने चलेगा क्यों बिकोज नुमेरेटर अलग-अलग है डिनॉमेरेटर भी सबके डिफरेंट डिफरेंट है तो कैसे चेक करेंगे कौनसा नमबर सबसे बड़ा है तो उसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा सभी फ्रेक्शन को लाइक में कर दो लाइक फ्रेक्शन में लाइक फ्रेक्शन में कैसे convert करेंगे सबका denominator equal करेंगे उसके लिए हमें 9, 3 and 21 का find करना पड़ेगा LCM तो सबसे लिए उसके LCM find कर लेते हैं 9, 3 and 21 का LCM डूनेंगे सेम मैतर से जैसे मैं आगे बताया था चोलो यहाँ पर कोई भी even number है नहीं 2 से divide नहीं होगा 3 से divide कर सकते हैं तीनों number को 3, 3, 3, 9 3, 7, 21 सबसे छोटा number 3 वापस 2 से तो divide होगा नहीं 3 से कर लो 3, 1 को ऐसे ही रहने देना है बाद में 7 7 तो 7 से ही divide होगा 7, 1, 1 as it is तो यहाँ LCM क्या मिलेगा हमें यह तीनों number का multiplication होगा हमर LCM तो 3 multiply by 3 multiply by 7 3, 9, 7 से क्या होता है 63 तो LCM हमें मिलेगा यहाँ पे 63 सबसे पहले हम क्या करेंगे सभी fraction को बना देते है like fraction में convert कर देते है 2, 2, 9 को चलो equivalent बनाना है तो 2, 9 को किस से multiply करेंगे multiply by denominator में क्या लाना है आपको 63 9 को किस value से multiply करेंगे तो 63 आएगा 9 को 7 से multiply करेंगे तो 63 आएगा 9, 7 जा 63 तो यहाँ पे 7 लिखेंगे यहाँ भी 7 लिखेंगे मैंने बता जैसे कि equivalent fraction कैसे find करते है दोनों fraction को numerator और denominator में same number से multiply करने से मिलता है equivalent fraction इससे इसकी value change नहीं होती है यहाँ पे हो जाएगा 7 to the 40 9, 7 जा 63 फर्स fraction हो गया second fraction को भी convert कर दे equivalent में चलो 2.3 है तो denominator में हमें क्या चाहिए 63 3 को किस से आप multiply करेंगे तो 63 आएगा तो यहाँ पे 3 निकाल दो कि आप बचा 7 जा 21 तो यहाँ पे आप लिख सकते हो 21 क्या होता है 63 सेम यहाँ पर भी लिखेंगे 21 सिंपल मल्टिप्लाइ कर दो numerator को numerator से 21 2 जा क्या होता है 42 और 21 3 जा होता है 63 ओके यहाँ पर डिनोमेटर सेम होगा 63 यहाँ पर 63 मिल गया चलो लास्ट फ्रेक्शन 8 ओपन 21 8 ओपन 21 को 21 तो यहाँ पर है 63 लाने के लिए इसको करना पड़ेगा 3 से मल्टिप्लाइ जैस्ट हमने यहाँ पर ही किया 3 ओपन 3 लिख दो यहाँ पर 8 ओपन 21 ओपन 23 जा क्या होता है 63 तो सभी फ्रेक्शन 2 पन 9 का एक्वेलन फ्रेक्शन हो गया 14 ओपन 63 2 ओपन 3 का हो गया 42 ओपन 63 और 8 ओपन 21 का हो गया 24 ओपन 63 चला सभी की एक्वेलन फ्रेक्शन मिल गए अभी क्या करेंगे सबको एरेंज करेंगा में डिसेनिंग ओडर में तो सबसे पहले कौन सा लिखेंगे जो बड़ा नमबर होता है वो सबसे पहले लिखना होता है जो भी biggest नमबर है तीनों में सबसे बड़ा कौन सा है तीनों में सबसे biggest नमबर अभी यहाँ पर सबका denominator सेम है तो आपको numerator के उपर पता चल जाएगा कौन सा नमबर सबसे बड़ा है यहाँ पर जो 42 है वो सबसे बड़ा नमबर है तो 42 लिखेंगे सबसे पहले 42 उपन 63 सबसे बड़ा यह greater than की सायन है यह क्या define करता है यह नमबर सबसे बड़ा है और यह साय जो भी नमबर लिखेंगे वो उससे छोटा होगा 42 से छोटा कौन सा नमबर है फिर आएगा 24 लिख देते है 24 उपन 63 इससे छोटा यानि इससे भी छोटा और कोई नमबर है तो कौन सा है 14 वाला लिख देते हैं फ्रेक्शन 14 उपन 63 यह हमने कर दिया डिसेनिंग ओंडर में रेंज फ्रेक्शन को यह सबसे बड़ा उससे छोटा यह और उससे छोटा यह फ्रेक्शन अभी यह किसका एक्वेलेंट फ्रेक्शन था इसका ओरिजिनल फ्रेक्शन हम लिख देते है आमें प्रेक्शन इसके लिए पुछा गया है तो 40 उपन 63 वो 2 उपन 3 के लिए हमने लिखा था इसकी जगा हम लिखेंगे 24 उपन 63 के लिखेंगे 2 उपन 9 तो यह हो गया कनवर्ट डिसेनिंग ओडर में तो इस तरीके से आपको फ्रेक्शन को कनवर्ट करना है तो यह था एक्वेस्चन और एक्वेस्चन देख लेते है सेकंड सिमिलरली वैसा ही करना है जैसे मैंने एक्स्प्लेंड किया यहां पर आपको नंबर दिये गए है 1 अपन 5 3 अपन 7 7 अपन 10 सबसे पहले क्या करेंगे यहां पर जैसे हमने किया 5, 7 और 10 का फाइन करेंगे LCM तो तीनों का LCM यहां पर फाइन कर लेते हैं 5, 7 और 10 का LCM फाइन करेंगे सबसे पहले चलो यह नंबर 10 छोटा नंबर कौन सा 2 से स्टार्ट करेंगे यह 2 से डिवाइड हो जाएगा 10 तो 5 को एज़िट रहने दो डिवाइड नहीं होता है 2 से तो से तो सेम रहने देना होता है 2 फाइज आ 10 चलो यहाँ पर 2 2 से कोई डिवाइड नहीं होगा 3 से नहीं 4 से भी नहीं कौन सा नंबर आएगा भी 5 तो 5 से चेक करते हैं 5 बंज आफ 5 7 ऐज इट इस 5 बंज आफ 5 यहाँ भी कौन सा नंबर है 7 तो 7 का कोई फैक्टर नहीं है तो 7 बंज से डिवाइड होगा तो LCM क्या मिला हमें यहाँ पर 2 मल्टिप्लाइब 5 मल्टिप्लाइब 7 2 फाइज आ 10 10 बंज आ 70 ओके तो LCM हमें यहाँ पर मिल गया 70 यह रहा LCM और यह 70 70 है तो सभी फ्रक्शन को पहले बॉर्ट बिल्ट बना देते है 1 lleva 5 को किस से मल्टिप्लाइब करेंगे नम्ब लाईब तो 5 को किस वेली से आप मल्टिप्लाइब करेंग तो 70 आएगा अगर नहीं पता आपको मल्ट्प्लाइब करना पड़ेगा यृत 50 ऐस डिवाइड कर दो ले ले 3 open 7 70 लाना है तो 10 से 70 कब आएगा 10 से multiply करेंगे तो यह तो बहुत इजी है 10 by 10 लिख दो 10 जा क्या होता है 10 तकी जा 30 Last fraction 7 open 10 7 open 10 लिख आपने 70 लाना है यहाँ पे 10 अल्रडी है तो हम लिखेंगे 7 open 7 10 7 जा हो गया 70 7 7 जा होता है 49, ओके, सब फ्रेक्शन लिख दिया हमने, equivalent बना दिये, अब एक सबसे बड़ा नमबर पहले लिखना है, क्योंकि हमें, और एरेंज किसमें करना है, descending order में, तो सबसे बड़ा नमबर यहाँ पर है, 14, 30, 49 में यह वाला, यह सबसे biggest नमबर है, यह यहाँ पर लिख देते हैं, big, यह सबसे छोटा है, small, ओके, तो सबसे पहले कौन सा लिखेंगे, यह वाला फ्रेक्शन, लिख देते हैं, 49, 70, बड़ा है, उससे छोटा कौन सा है, 30, 70, उससे छोटा कौन सा है, 14, 70, अब इसको ओरिजिनल फ्रेक्शन लिख देते हैं, जैसे हमना आगे लिखेते, 49 के लिए लिखेंगे यह वाला फ्रेक्शन, 7 अपन 10, 30 वाले के लिए यह, 3 अपन 7, और इसके लिए लिखेंगे 1 अपन 5, हो गया, सबसे बड़ा फ्रेक्शन यह है, उसके बाद आएगा 3 अपन 7, और उसके बाद आएगा 1 अपन 5, तो यह था हमारा last answer, दोनों question का, इस question में यह answer आया, दूसरे में क्या आया था, यह वाला, यह हमारा final answer है, ओके, thank you for watching, अगरा आया आया वाला,